Today we are going to study exercise 3.6 video 3 and chapter 3 playing with numbers. Okay, तो स्टूडेंट्स EXERCISE 3.6 को सॉल्व करने से पहले हाईएस्ट कॉमन फैक्टर को रिवाइज कर लेते हैं अगेन। ठीक, तो जैसा कि भाई आपको मैंने कल बताया था कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स क्या होते हैं, एग्जांपल्स बताए थे आपको मैंने इसको। ठीक, अगेन रिवाइज करते हैं इसको। तो highest common factor of two or more numbers is is the greatest number that can exactly divide the given numbers. तो दो या दो से अधिक नंबर्स का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स सबसे बड़ा नंबर्स होता है, सबसे बड़ा नंबर्स ग्रेटेस्ट नंबर होता है जो उन नंबर्स में आसानी से एग्जैक्टली डिवाइड होता है। ठीक, तो स्टूडेंट्स एग्जांपल्स के थ्रू आपको मैंने बताया था कि फैक्टर्स जैसे मैंने किए ट्वेल्व और ट्वेंटी के हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स निकालना है, तो इसके मैंने फैक्टर्स किए, ट्वेल्व के फैक्टर्स किए और ट्वेंटी के फैक्टर्स किए। तो इनमें जो कॉमन है, कॉमन फैक्टर्स फाइंड किए मैंने वन टू फोर, लेकिन वन टू फोर में सबसे हाईएस्ट कौन है, फोर है। तो highest common factor twelve and twenty का फोर है, इस तरह से बताया आपको मैंने। ठीक, और बताया था आपको मैंने कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स को ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र भी बोलते हैं और highest common factors two ways से फाइंड करते हैं, listing all factors, prime factorisation. इस वाले मेथड का यूज़ बहुत कम करते हैं, डिवीजन मेथड का। इसको तीन तरह से करते हैं, लेकिन इसका यूज़ हम बहुत करते हैं, लेकिन अभी हम दो तरह से पढ़ेंगे। ठीक, फिर आपको बताया था कि प्राइम फैक्टराइजेशन के माध्यम से कैसे होता है। प्राइम फैक्टराइजेशन से कैसे होता है, जैसे कि ये दो नंबर्स दिए हैं आपको ट्वेल्व और ट्वेंटी, तो ट्वेल्व के फैक्टर्स किए आपने, ट्वेंटी के फैक्टर्स किए, तो ट्वेल्व के फैक्टर्स आपने ये लिखे और ट्वेंटी के लिखे, जो दोनों में कॉमन है, दो कॉमन है दोनों में, इसको फर्स्ट टाइम, दोनों में दो कॉमन है, इसको भी वन टाइम्स लिखेंगे। ठीक, दोनों को वन टाइम्स, टू टू जा फोर, इस तरह से। आपको मैंने फिर एक ट्राइजीज इसी सॉल्व करने को पेज नंबर सिक्सटी थ्री पर, अभी तक ये ट्राइजीज बच्चों ने सॉल्व नहीं की है। ठीक, सॉल्व करें आप लोग। तो इसके दो क्वेश्चंस मैंने सॉल्व किए थे, थर्ड और फोर्थ आपको सॉल्व करने को दिया था मैंने। ठीक, तो आज हाईएस्ट कॉमन फैक्टर पर बेस्ड EXERCISE 3.6 सॉल्व करेंगे, देखते हैं इसको। तो students start the EXERCISE 3.6, question number one, find the highest common factor of following numbers. आपको नंबर्स दिए हैं और उनके हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स आपको फाइंड करना है। तो स्टूडेंट्स मैं आपको एडवाइस दूंगा कि highest common factor, highest common factors को आप प्राइम फैक्टराइजेशन के माध्यम से करें तो बेस्ट है। ठीक, मैंने आपको वो समझाने के लिए कॉमन फैक्टर्स करके फिर वो इस तरह से बताया मैंने, लेकिन इसको आप प्राइम फैक्टराइजेशन के माध्यम से करें इसको। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है इसका 18 और 48 का आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आपको फाइंड करना है। तो 18 के फैक्टर्स किए और 48 के फैक्टर्स किए, ये लिखे यहाँ पर, दोनों में कॉमन है वो लिखा, फिर उसका आंसर। लेकिन अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। देखो स्टूडेंट्स क्या करा आपने इसमें, जैसे 18 है, ठीक है, तो एटीन टू का टेबल एटीन में नाइनटीन टाइम्स आएगा, टू नाइन ज़ा एटीन, फिर नाइन नाइन के फैक्टर थ्री थ्री जा नाइन, फिर थ्री वन जा थ्री। आप ऐसे कर सकते हैं, एटीन को आप ऐसे कर लो, कोई दिक्कत नहीं, अगर आपको नहीं आते हैं तो परेशान होने की जरूरत नहीं है आपको। टू नाइन ज़ा एटीन, तो यहाँ नाइन आए तो यहाँ नाइन लिखेंगे। फिर नाइन, नाइन किससे डिवाइड होता है, थ्री से होता है, थ्री थ्री जा नाइन, तो यहाँ ये थ्री लिखे। फिर थ्री का टेबल थ्री में वन टाइम्स आएगा, ओके। इस तरह से फोर्टी एट, फोर्टी एट, तो फोर्टी एट को आप ऐसे करो, पहले टू से करेगा, क्योंकि लास्ट, लास्ट में जो डिजिट है वो कितनी है, इवन है, तो टू से कटेगा तो टू दो हज़ार फोर, एट हो गया, टू फोर जा एट, तो ट्वेंटी फोर आया यहाँ पर, ठीक है। अब ट्वेंटी फोर टू से कटेगा तो टू वन जा टू फोर आया, और टू टू जा फोर, कितना ट्वेल्व आया, तो यहाँ ट्वेल्व आया इसलिए, ओके। तो इस तरह से आप इसको करेंगे। और इसमें आप देखें क्या है, देखो इसमें आप स्टूडेंट्स क्या है, इसके फैक्टर्स किए यहाँ लिखे, एटीन के फैक्टर्स किया है और जितने फोर्टी एट के फैक्टर्स आए उसको यहाँ राइट किया लिखा। अब देखो टू इसमें, टू इसमें, ओके, तो टू लिखे, ये थ्री इसमें है स्टूडेंट्स और थ्री इसमें है, तो ये थ्री लिखे, थ्री इसमें है लेकिन थ्री और इसमें नहीं है, हम ले चुके हैं। टू इसमें है लेकिन टू इसमें और नहीं है, एक ही टू था वो हमने ले लिया। तो जो कॉमन है, जो दोनों में एक से होते हैं, इक्वल होते हैं दोनों में, उनको लेते हैं, लेके लेते हैं एक ही टाइम से। जैसे टू था ये, तो टू इसमें टू, इनको एक टाइम्स टू लिखेंगे, थ्री और थ्री इनको वन टाइम्स टू थ्री लिखेंगे, तो टू थ्री या सिक्स, ठीक, ये आंसर है। Highest common factor eighteen and forty eight के कितना आया, सिक्स आया। फिर आपको students question B C D F ये आपको होमवर्क में करना है, सेम ऐसी ही है, ठीक। जी मैंने किया है इसका, सेवेंटी के फैक्टर्स किए, सेवेंटी, वन ज़ीरो फाइव और वन सेवन फाइव, इनके आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स फाइंड करना है। तो सेवेंटी का कैसे करेंगे, टू का टेबल, टू का टेबल सेवेंटी, सेवेंटी में थर्टी फाइव टाइम्स लगा, और फाइव का टेबल थर्टी फाइव में सेवन टाइम्स, सेवन का टेबल सेवन में वन टाइम्स, ओके, ऐसी ही है। अब स्टूडेंट्स क्या है, पर लास्ट में संख्या ऑड है, नंबर ऑड नंबर है, तो ये टू से डिविजिबल होगा नहीं, थ्री से देखते हैं, वन और फाइव सिक्स होते हैं, सिक्स थ्री से डिविजिबल होते हैं, इसलिए थ्री से काटेंगे इसको, हम थ्री से करेंगे डिवाइड इसको, तो थ्री का टेबल वन जीरो फाइव में थर्टी फाइव टाइम्स आएगा, और फाइव का टेबल थर्टी फाइव में सेवन टाइम्स, और सेवन का टेबल सेवन में वन टाइम्स, ऐसी ही है वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव। तो फाइव लास्ट में अगर कोई नंबर फाइव या ज़ीरो होता है तो वो नंबर फाइव से ईजिली डिवाइड होता है। क्या ये थ्री से डिविजिबल है, चेक लेते हैं, सेवन और one eight eight five thirteen, thirteen three से डिविजिबल नहीं होता है, इसलिए फाइव से डिविजिबल होगा। तो फाइव का टेबल वन सेवन फाइव में थर्टी फाइव टाइम्स आएगा, और फाइव का टेबल थर्टी फाइव में सेवन, सेवन टाइम्स, और सेवन टेबल सेवन में वन टाइम्स, ओके। तो स्टूडेंट जो फैक्टर्स आए सेवेंटी फैक्टर्स ये लिखे मैंने, वन हंड्रेड फाइव के फैक्टर्स ये लिखे और वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव के फैक्टर्स ये लिखे, और जो कॉमन है, जो तीनों में कॉमन क्या है देखो, एक तो देखो आप ये देखो ध्यान से, फाइव कॉमन है, सेवन कॉमन है, फाइव और seven, highest common factors seventy, one hundred five और वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव के फैक्टर्स कितने आए common factors, highest common factors five और सेवन, तो five multiply seven thirty five answer. ठीक, इस तरह से करेंगे आप, इजी हैं। अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर वन का एच, वन का एच है नाइन्टी वन, वन हंड्रेड ट्वेल्व और फोर्टी नाइन। क्या आपको फैक्टर्स प्राइम फैक्टराइजेशन करना है पहले इनका, फिर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स निकालना है। तो सेवन का टेबल नाइन्टी वन में थर्टीन टाइम्स, थर्टीन का टेबल थर्टीन में वन टाइम्स, ठीक है। टू का टेबल वन हंड्रेड ट्वेल्व में फिफ्टी सिक्स टाइम और टू का टेबल फिफ्टी सिक्स में ट्वेंटी एट टाइम्स, टू का टेबल ट्वेंटी एट में फोर्टीन टाइम्स, टू का टेबल फोर्टीन में सेवन टाइम्स, सेवन का टेबल सेवन में वन टाइम्स, ऐसी ही है। ठीक, तो जो जो फैक्टर्स आए उसको लिखे और उनमें कॉमन क्या है देखो स्टूडेंट्स, कॉमन क्या है देखो, सेवन इसमें है, सेवन इसमें है और सेवन इसमें है, जो कॉमन है वो निकाल ले। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना है, सेवन। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर वन का आई और जे, ये पार्ट भी आपको होमवर्क में सॉल्व करना है। ठीक, इसको सॉल्व करना और दिखाना मुझे, तो यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो बताना मुझे आप। ठीक, क्वेश्चन नंबर टू, तो क्वेश्चन वन के सारे पार्ट मैंने सॉल्व किए, कुछ पार्ट आपको मैंने होमवर्क में दिए हैं तो वो आप सॉल्व करना। ठीक, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, what is the highest common factor of two consecutive. देखो टू कंसेक्यूटिव मीन्स होता है दो ऐसे नंबर जो ल, जो लगातार एक के बाद एक आए, जो लगातार एक के बाद एक आए, जैसे five six ten eleven fifteen sixteen, एक के बाद एक, forty nine fifty, fifty two fifty three. Okay, तो कंसेक्यूटिव मीन्स ये होता है कि लगातार एक के बाद एक। तो इसको भी सॉल्व करते हैं, देखते हैं इसका। तो नंबर्स, टू कंसेक्यूटिव नंबर्स का highest common factor H C F क्या होगा, चलो इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। जैसे अब स्टूडेंट्स आपने क्या करा, नंबर्स की बात करते हैं यहाँ, नंबर्स की। अब नंबर्स तो अब नाम तो दिया नहीं है कि इवन है, ऑड है, प्राइम क्या है, तो नंबर्स आप कौन से लग सकते हैं। जैसे मान लो पहले टेन लिया और दूसरा इलेवन लिया, तो टेन के फैक्टर स्टूडेंट्स कितने आएंगे, टेन के फैक्टर आप जानते हैं one multiply two multiply five, ये तो आएंगे प्राइम फैक्टर। इलेवन कितने आएंगे स्टूडेंट्स, इलेवन का वन मल्टीप्लाई इलेवन, तो कॉमन क्या है दोनों में, वन।
तो टू कंसेक्यूटिव नंबर्स का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होता है, कितना होता है? वन होता है। ठीक, अब बात करता हूँ इवन नंबर की। अब इवन नंबर है ना, अब इवन नंबर आप ले सकते हैं, मैं सबसे छोटा ले लेता हूँ टू और फोर। तो टू के फैक्टर्स कितने होते हैं स्टूडेंट्स? वन मल्टीप्लाई टू होते हैं, और फोर के फैक्टर्स कितने होते हैं? One multiply two multiply two. तो दोनों में कॉमन कितना है? वन कॉमन है और टू कॉमन है। ठीक है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना आया इसका? वन मल्टीप्लाई टू यानी कि टू। ठीक, आप चाहें तो इस वन को लिखो या मत लिखो, लेकिन ये टू तो लिखना होगा आपको। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना होता है? इवन नंबर से कितना होता है? टू होता है। चलो मैं आपको एक एग्जाम्पल्स और समझाता हूँ। पहला आपने, आपने ट्वेल्व लिया और दूसरा फोर्टीन लिया, कंसेक्यूटिव होना चाहिए एक के बाद एक। तो, तो ट्वेल्व के फैक्टर कितने होंगे students? Two multiply two multiply three. Fourteen के कितने होंगे? टू मल्टीप्लाई सेवन। तो कॉमन कितना है? दो है दोनों में, और तो नहीं है ना। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो कंसेक्यूटिव इवन नंबर से कितना होता है? टू होता है। ओके, तो ये कितना है इसका? टू आया। अब ऑड, ऑड नंबर से क्या होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर? तो ऑड नंबर्स की बात करता हूँ मैं आपको। ऑड नंबर्स क्या होते हैं? पहला अगर फाइव है तो दूसरा कितना होगा? सेवन होगा। ये तो ऑड नंबर्स होते हैं, लेकिन कंसेक्यूटिव होना चाहिए। फाइव के बाद सेवन आना आता नहीं आता है, ऐसा तो नहीं कि नाइन आता है। तो फाइव, तो फाइव के फैक्टर्स कितने होंगे स्टूडेंट्स? वन मल्टीप्लाई फाइव, और सेवन के फैक्टर कितने होंगे? वन मल्टीप्लाई सेवन। तो दोनों में कॉमन कितना है? वन है, तो इसका वन होगा। ठीक, तो टू कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होता है, इवन नंबर्स का टू होता है और नंबर्स का भी वन होता है। ठीक, और ले लेते हैं, मान लो पहले इलेवन लिया, दूसरा लिया थर्टीन। इलेवन के, इलेवन के फैक्टर्स कितने होते हैं? इलेवन के फैक्टर्स होते हैं वन और इलेवन, और थर्टीन के होते हैं स्टूडेंट्स वन और थर्टीन। दोनों में कॉमन कितना है? वन है। ठीक, तो इसलिए हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना होगा इसका? वन होगा। तो आपको मैंने स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू एक्सप्लेन किया। ठीक, क्वेश्चन नंबर थ्री है, ये कह रहे हैं कि highest common factor of co prime numbers four and fifteen are was found as follows by factorization. Four के फैक्टर्स ये होते हैं, ठीक है, एंड फिफ्टीन के फैक्टर्स थ्री इंटू फाइव, ये भी सही है। Since there is no common prime factor so highest common factor of four and fifteen is zero. Is the answer correct? If not what is the correct answer? Easy है, ठीक है ये तो इसको मैं सॉल्व करता हूँ आपको समझाने के लिए। तो स्टूडेंट्स क्या करेंगे इसमें हम देखो, इसको आप ऐसे कर सकते हैं, देखो इसमें फोर के फैक्टर्स कितने होते हैं, फोर के फैक्टर्स होते हैं वन टू टू फोर, यानी वन के फैक्टर्स, फोर के फैक्टर्स वन टू फोर होते हैं। और फिफ्टीन के फैक्टर्स कितने होते हैं स्टूडेंट्स, वन थ्री फाइव फिफ्टीन, ठीक। तो फिफ्टीन के फैक्टर्स ये हैं। अब कॉमन क्या है दोनों में, वन कॉमन इसमें है, वन इसमें है। अब को प्राइम्स इसलिए हैं, को प्राइम्स नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके कॉमन फैक्टर्स ओनली वन होते हैं, जैसे फोर और फिफ्टीन ये को प्राइम्स नंबर्स हैं, ठीक है। तो ओनली कॉमन फैक्टर कितना वन है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर भी वन होगा इसका, ठीक, वन तो होगा क्योंकि वन इसमें भी है, वन इसमें भी है। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, आप अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते हैं तो इसको आप ऐसे कर सकते हैं, फोर के factors one multiply two multiply two, और फिफ्टीन के फैक्टर्स कितने हैं, one multiply three multiply five, दोनों में कॉमन कितना है, वन है। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कर लो या कॉमन फैक्टर कर लो, वन ही है, ठीक। बात तो एक ही है ना। अब इस समय तो बात एक ही है, क्योंकि जब कुछ नहीं है तो वन को चाहे हाईएस्ट बोल दो चाहे कॉमन फैक्टर बोल दो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बोल दो या कॉमन फैक्टर बोल दो, बात एक ही है। जब कुछ नहीं है तो फिर हाईएस्ट क्या लगा फिर, ठीक है। फिर इसका वन आया, हेंस हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना है, वन है। तो आंसर करना है, answer zero, highest common factor zero है नहीं, वन है। तो answer is not correct, answer गलत है, करेक्ट है ही नहीं। तो आंसर is, answer सही आंसर क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन है इसका, ठीक। इसको मैंने एक्सप्लेन किया। क्वेश्चन नंबर थ्री लग तो ऐसा रहा था कि बहुत बड़ा होगा, लेकिन है छोटा ये, समझने का फिर है, ठीक। तो स्टूडेंट्स आज मैंने EXERCISE 3.6 सॉल्व की और उसमें थ्री क्वेश्चंस थे, ठीक। उन थ्री क्वेश्चंस को, इन थ्री क्वेश्चंस, उसमें क्वेश्चन नंबर वन था, उसके पार्ट थे कई सारे, तो मैंने उसको भी सॉल्व किया। कुछ मैंने आपको होमवर्क दिए, तो जैसे कि मैंने क्वेश्चन ये होमवर्क में दिए हैं, ये क्वेश्चन आप नोट कर सॉल्व करना, ये क्वेश्चन आपको मैं समझाएँ, इनको समझना, एक बार नहीं दो बार नहीं, जितनी बार आपको समझना है। अगर तब भी नहीं समझ आता तो मुझसे पूछें, सर हमारे समझ नहीं आया फिर से बताइए, हम बताएंगे, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करना। और फिर आपको मैंने बताया था, आपको फिर मैंने दिए क्वेश्चन, ये क्वेश्चन दिए मैंने होमवर्क में, आप ये भी क्वेश्चन आप सॉल्व करना होमवर्क में, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको मैंने समझाया है, ये क्वेश्चन समझाया तो इसको आप सॉल्व करना, ओके। क्वेश्चन नंबर थ्री ये था। तो आज की वीडियो यहीं तक स्टूडेंट्स। कल नेक्स्ट वीडियो में मैं least common factor, lowest common factors के बारे में, lowest common multiple sorry LCM के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज की वीडियो यहीं तक। और जो स्टूडेंट्स वर्क कंप्लीट नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ वो स्टूडेंट्स वर्क कंप्लीट करें, मुझसे चेक कराएं। और असाइनमेंट दिया था, मुश्किल से बारह तेरह स्टूडेंट्स का ही असाइनमेंट मेरे पास आया था चेक कराने के लिए। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स पढ़ाई को हल्के में ना लें, ओके। तो अच्छे से पढ़ें, मन लगा के पढ़ें। कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है तो मुझसे पूछें, एक बार नहीं दो बार नहीं कई बार पूछें, मैं कुछ नहीं कहूँगा, ठीक। तो यही आज की वीडियो यहीं तक। Thank you, bye bye.